सो आज हम इंस्टॉल करने जा रहे हैं pop OS। तो pop OS है क्या? तो Pop OS is a free and open source Linux distribution based on Ubuntu and feature customize GNOME, okay, desktop environment वगैरह वगैरह। तो pop OS जो हैगा एक लिनक्स distribution का ही एक OS हैगा जो उबंटू बेस्ड हैगा। सारे उबंटू के जैसी इसके फीचर्स हैगे, इतना मैं इसके बारे में जानता हूँ। तो सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसकी वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो आपको दिख रहा होगा हम यहाँ पे गूगल पर सर्च करेंगे pop OS। यहाँ पर हम जैसे इसकी वेबसाइट पर आएंगे तो आपको दिख रहा होगा फर्स्ट लिंक, यहाँ पर इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में इसका पूरा डॉक्यूमेंट आपको पढ़ लेना है अगर आपको लगता है तो इसमें पूरा दे रखा है कि काय के लिए यूज़ होता है, डीप लर्निंग, इंजीनियरिंग और मीडिया प्रोडक्शन वगैरह वगैरह आप इसमें देख सकते हो। तो सिंपली इसको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर डाउनलोड पर आप क्लिक करोगे। जिसे आप डाउनलोड पर क्लिक करोगे तो हमको यहाँ पर बता देगा हमको काय के लिए चाहिए, ड्राइवर के साथ चाहिए, प्री इंस्टॉल वगैरह वगैरह। तो हमको सारे इंस्टॉलेशन बता रही है वो। हम सिंपली फर्स्ट वाले पे क्लिक कर देंगे 22.4 पे LTS पे। यहाँ पर ये डाउनलोड हो रही आएगा। इसको आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर कि 2.4 GB का यहाँ पर इसका ISO file हैगा इंटेल के लिए। ओके, यहाँ पर ये डाउनलोड हो चुका है मेरे पास में। मैं मेरी VMware virtual machine को ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद मैं यहाँ पर क्रिएट ए न्यू मशीन करूँगा। यहाँ पर जैसे मैं क्रिएट ए न्यू मशीन करूँगा, कस्टम, नेक्स्ट, फिर करूँगा नेक्स्ट। यहाँ पर मैं मेरी जो ISO है उसको सिलेक्ट करूँगा। ओ शायद सिलेक्ट नहीं करी है, यहाँ पर बैक करके मैं सिलेक्ट कर लूँगा। ब्राउज के ऊपर जाकर यहाँ पर मेरी pop OS की ISO को सिलेक्ट कर लूँगा। सिलेक्ट करने के बाद में मैं इसको यहाँ पर करूँगा नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद में मैं इसको लिनक्स भी रहने दूँगा, उबंटू बेस्ड 64 बिट पर ही रहने दूँगा क्योंकि मैंने आपको बताया है। नेक्स्ट करूँगा, यहाँ पर मैं इसका नाम रख दूँगा मशीन का pop OS। यहाँ पर आप देखोगे मैंने इसका नाम pop OS रख दिया है। सिंपली नेक्स्ट करूँगा, नेक्स्ट करूँगा। यहाँ पर मैं 4G यानी 4 GB RAM दे दूँगा। यहाँ पर ब्रिज कनेक्शन करूँगा मैं। उसके बाद मैं फिर नेक्स्ट कर दूँगा, फिर यहाँ पर नेक्स्ट नेक्स्ट। यहाँ पर वर्चुअल हार्ड डिस्क जो है मैं 50 GB की दे रहा हूँ। अगर आपको लगता है 100 GB की तो आप 100 GB की भी आप दे सकते हो। ओके, 50 GB sufficient होता है। नेक्स्ट करूँगा, फिर से नेक्स्ट कर दूँगा यहाँ पर। उसके बाद में सिंपली मेरी मशीन जो है क्रिएट हो चुकी होगी। ओके, यहाँ पर मैं करूँगा इसको एडिट एक बार और। इसको एडिट इसके लिए करूँगा मैं कि यहाँ पर जो हमारा प्रोसेसर है इसमें मैं वर्चुअलाइजेशन इंटेल और AMD जो भी लगता है उसको इंजन को मैं चालू करूँगा। ओके, डिस्प्ले में 3D graphics को अगर आपके इसमें यानी ठीक हो तो उसको हटा देना। ओके, मशीन को यहाँ पर ऑन कर लेना है सिंपली। जैसी मशीन यहाँ पे ऑन होएगी तो मिनिमम 2 to 4 यानी 5 मिनट आप मान लो यहाँ पर ये बूट होने में लेगा।
तो यहाँ पर ये बूट हो रहा आएगा। तो आपको बताना चाहूँगा कि लिनक्स के बहुत सारे यानी वर्जन है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा उबंटू, काली लिनक्स और एलिमेंट्री, अभी pop OS, और आने वाले टाइम में मैं और भी वीडियो बनाऊंगा OS के लिए लिनक्स के, तो सबका इंस्टॉलेशन दिखाऊंगा मैं VMware पर। अगर आप चाहते हो कि मैं डबल बूट करके भी दिखाऊँ तो प्लीज़ मेरे को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके कमेंट करें। ओके, मगर लाइक शेयर और सब्सक्राइब पहले आपको करना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर ये बूट हो रहा हैगा, मिनिमम यहाँ पर इसको 5 मिनट लगेंगे, ऐसा घबराना मत ही आप। ओके, तो यहाँ पर ये बूट हो रहा है। ओके, यहाँ पर ये बूट हो चुका हैगा। यहाँ पर आप देखोगे pop OS का एक विंडो आ गया है और इसको मैं स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर देखो, यहाँ पे इंस्टॉलेशन पे मैं क्लिक करूँगा एक बार। ओके, तो यहाँ पर मैंने इसको क्लिक कर दिया है। क्लिक करने के बाद में कुछ ये यानी फोर्सली स्टॉप होने का बोलेगा, आपके सिस्टम के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपका सिस्टम लो एंड है, i3 है, तो ऐसा कर सकता है ये, क्योंकि मेरे इसमें कर रहा है, i5 और i7 में ऐसा नहीं कर रहा था ये। तो वेट कराने को बोलूँगा मैं इसको, वापस से पॉपअप आएगा शायद इसमें, हाँ, तो इसको वेट कराते रहो। तो यहाँ पर हम इसको अभी वेट करा रहे हैं कि अभी भैया हम बंद मत हो प्लीज़, हमको इंस्टॉलेशन करना है। ओके, वेट, तो यहाँ पर इंस्टॉलेशन का हमको दे दिया उनने। सिंपली हम सेलेक्ट करेंगे इंग्लिश, इंग्लिश में कर पाएंगे हम तो इंस्टॉलेशन, हिंदी में तो हम कर नहीं पाएंगे। ओके, डिस्प्ले सेटिंग में हम चले जाते हैं और यहाँ पर सबसे पहला हमारा डिस्प्ले का साइज़ जो है मेंटेन करते हैं। तो सिंपली यहाँ पर आप देखोगे डिस्प्ले का साइज़ हम मेंटेन करेंगे। सो यहाँ पर इसकी सेटिंग खुल गई, थोड़ा स्लो चल रहा है पता नहीं क्यों। तो यहाँ पर हमारा डिस्प्ले का साइज 920 करके देखते हैं हम, ठीक है। अरे बाप रे, ये तो बहुत ज़्यादा बड़ा हो चुका है। सिंपली हम इसको एक काम करते हैं, 14 4 पे सिलेक्ट करके इसको नेक्स्ट करते हो गया। यहाँ पर जो भी करना था सिलेक्ट करें नेक्स्ट, यहाँ पर फिर सिलेक्ट करेंगे नेक्स्ट, यहाँ पर हमको नेक्स्ट नेक्स्ट सिलेक्ट करते जाना है। ओके, डिफ़ॉल्ट रहने देंगे हम इसको यहाँ पर। Okay, and clean and installation, अगर आप वर्चुअल के अंदर यानी कर रहे हो इंस्टॉलेशन तो क्लीन एंड इंस्टॉलेशन पर आप क्लिक कर सकते हो। ओके, VMware यहाँ पर जो 50 GB हमने दिया था वो रीज एंड इंस्टॉल, यहाँ पर हमको हमारी मशीन का नाम देना रहेगा, यानी कि एडमिन जो भी रहता है यूज़र, तो मैंने स्टैम्प दे दिया यहाँ पर। उसके बाद में यहाँ पर आप एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाओ, 1234 वाला मत बनाओ, स्ट्रॉन्ग बनाओ। ओके, तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड मैं बना लेता होगा।
स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यहाँ पे भी बना लिया है मैंने। ओके, और नेक्स्ट कर दिया है। नेक्स्ट करने के बाद में हमको हमारा पासवर्ड इंक्रिप्टेड फॉर्म में रखना है। ओके, तो यहाँ पर हमारा इंस्टॉलेशन चालू हो गया, पार्टीशन यानी कि बनना चालू हो चुका हमारा यहाँ पर। तो मिनिमम ये जो प्रोसेस होगा आप इसके अंदर, मिनिमम इसके अंदर आपको 45 मिनट लग सकता है, 45 मिनट्स लग सकता है। ओके, तो आप जब तक आपके सारे काम निपटा लो। <laughs> ओके, तो यहाँ पे मैंने फास्ट फॉरवर्ड कर रखा है वीडियो को, तो प्लीज़ पूरा वीडियो देखो पहले <laughs> उसके बाद करना। तो यहाँ पे हमारा इंस्टॉलेशन फिनिश हो चुका है। फिनिश होने के बाद हमसे ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट मांगेगा। ओके, हम रीस्टार्ट कर देंगे इसको simply. Okay, continue setting up, restart. Okay, हमने इसको रीस्टार्ट कर दिया है। ये मिनिमम रीस्टार्ट होने में भी यानी 1-2 मिनट लगाएगा। ओके, 1 से 2 मिनट लगाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर ये जो है यानी बूट हो रहा है अभी। ओके, तो जब तक ये बूट हो रहा है आपको और कुछ बता देता हूँ। तो अभी मैं शायद नए साल में यानी नेक्स्ट ईयर में आपको एक बढ़िया सा काली लिनक्स का कोर्स लेके आने वाला हूँ, यानी एथिकल हैकिंग का। तो प्लीज़ यार वो ज़रूर देखना। तो यहाँ पर हमारा ये VMware वापस से स्टार्ट हो चुका है। आप देखोगे यहाँ पर हाँ, तो हमारी मशीन यहाँ पर चालू हो चुकी है कि बिल्कुल पूरी प्रॉपर तरीके से। यहाँ पर भी थोड़ा टाइम लगेगा। एक चीज़, ये अभी इंक्रिप्टेड फॉर्म में आपसे मांगेगा आपका password. Okay, please unlock this crypt data, वही अपना जो डाल रखा अपन ने पासवर्ड, वही अपन को यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर जैसे हम इसको फिल करके हिट एंटर करेंगे तो ये सक्सेसफुली क्रिप्टेड फॉर्म में होकर आगे चले जाएगा। स्टीम जो हमने बनाया था यूज़र, उस पर क्लिक करेंगे, हमारा जो पासवर्ड है वही हम डालेंगे। यहाँ पर पासवर्ड हमको वही डालना है जो हमने शुरू में सेट करा था। ओके, तो यहाँ पर हम इसको यानी लॉगिन कर लेंगे। जैसे हम इसको लॉगिन करेंगे तो मिनिमम 1 मिनट तो लेगा ही लेगा ये स्टार्ट होने में। तो यहाँ पर आप देखोगे हमारा pop OS जो हैगा स्टार्ट हो चुका हैगा। नहीं हुआ अभी तक। <laughs> ठीक है, 1 मिनट 1 मिनट, ठीक है, स्टार्ट हो गया। तो यहाँ पर ये स्टार्ट हो चुका है, आप देख सकते हो pop OS। Okay, तो ये फुली इंस्टॉलेशन हो चुका है। तो please like share and subscribe. और अगर आपको और कोई से भी वीडियो चाहिए यानी OS के बारे में डिटेलिंग वगैरह, तो प्लीज़ कमेंट में मेरे को बताओ, मैं आपको बना के दूंगा। तो आप देख सकते हो हमारा pop OS यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। तो thank you guys, आपको इंस्टॉलेशन कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताएं। Thanks.
तो नो।